Welcome back to my channel. आज हम प्रीवियस ईयर HPSSC के क्वेश्चन को रिवाइज करेंगे। इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है, the popular Vividh Bharati service provides entertainment for how many hours a day. लोकप्रिय विविध भारती सेवा दिन में कितने घंटे मनोरंजन प्रदान करती है? तो ये दिन में पंद्रह घंटे एंटरटेनमेंट होता है। ऑप्शन बी इसका फिफ्टीन आवर्स राइट आंसर है। नेक्स्ट है, public financial management system was earlier known as. लोक वित्त प्रबंधन व्यवस्था पहले किस नाम से जानी जाती थी? तो इसको जो है central plan scheme monetary system के नाम से जाना जाता था। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, answer under Sansad Adarsh Gram Yojana Adarsh Gram serves as the nucleus of which of the following. Sansad Adarsh Gram Yojana के अंतर्गत आदर्श ग्राम निम्नलिखित में से किसके केंद्र के रूप में सेवा प्रदान करता है? Health, cleanliness, greenery, all of these. तो ये सभी के लिए करता है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है, all of these. Next question है, intermediate tier of Panchayati Raj institutions is. Panchayati Raj संस्थाओं का मध्यवर्ती सोपान कौन सा है? तो ये जो है पंचायत समिति है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Central Electronics Limited is a. Central Electronics Limited है एक तो ये पब्लिक सेक्टर है एंटरप्राइज। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Jawaharlal Nehru port is located in which Indian state. Jawaharlal Nehru बंदरगाह पोर्ट भारत के किस राज्य में स्थित है? तो ये महाराष्ट्र में है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Central Water Commission is headed by a chairman with the status of an. केंद्रीय जल आयोग की अध्यक्षता किस स्तर के अधिकारी करते हैं? तो ये करते हैं ex officio secretary to the government of India. Option A इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many Indian states have set up state commission for minorities so far. कितने भारतीय राज्यों ने अब तक राज्य अल्पसंख्यक आयोग की स्थापना की है? तो ये पंद्रह में की है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is given as a cash award to any national youth award winning voluntary youth organisation. किसी राष्ट्रीय युवा पुरस्कार विजेता स्वैच्छिक युवा संगठन को निम्नलिखित में से कितना नगद पुरस्कार दिया जाता है? तो ये दो लाख रुपए दिए जाते हैं। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, total number of union territories in India is. ये जो जब ये क्वेश्चन पूछा गया था तो नौ थी। आप जो भी जब भी एग्जाम दे रहे हैं तो उस हिसाब से अपनी चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is lowest in order of precedence. निम्नलिखित में से कौन सा पूर्वता क्रम में निम्नतम स्थान पर है? तो ये चीफ इलेक्शन कमिश्नर है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following has been posthumously awarded with Bharat Ratna. निम्नलिखित में से किसे मरणोपरांत भारत रत्न दिया गया था? तो ये जेपी नारायण जी को दिया गया था। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, first use of handmade pottery appears during which age. किस काल के दौरान हस्त निर्मित मृदभांड का सर्वप्रथम उपयोग किया गया था? तो ये नियोलिथिक एज के टाइम किया गया था। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, Vedas are divided into which of the following. वेदों को निम्नलिखित में से किसमें विभाजित किया गया है? तो इस संहिता में किया गया है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, the capital of Surasena Mahajanapada was at which place. Surasena Mahajanapada की राजधानी किस स्थान पर थी? तो ये मथुरा में थी। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the fourth Buddhist council took place during the royal patronage of which of the following. निम्नलिखित में से किससे किस राजसी संरक्षण में चौथी बौद्ध संगीति हुई थी? तो एक कनिष्क के दौरान हुई थी। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, the most famous Indo Greek ruler was. सर्वाधिक प्रसिद्ध भारतीय ग्रीक शासक कौन था? तो ये मिनांडर था। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Ajanta painting belongs to which period. Ajanta चित्रकला किस काल से संबंधित है? तो ये गुप्त काल से है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, Jizya was a tax by. Jizya कर किस पर था? तो ये नॉन मुस्लिम पर था। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, the the Bahmani kingdom of Deccan was founded by which of the following. निम्नलिखित में से किसके द्वारा दक्षिण में बहमनी राज्य की स्थापना की गई? तो हसन गुंग गंगू द्वारा की गई थी। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, which Bhakti saint was contemporary of Shivaji. कौन सा भक्ति संत शिवाजी का समकालीन था? तो ये तुकाराम था। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the second battle of Panipat took place in which year. Panipat का द्वितीय युद्ध किस वर्ष हुआ था? तो ये 1556 में हुआ था। सेकंड पहला 1526 में हुआ था। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, real name of Sher Shah Suri was. Sher Shah Suri का वास्तविक नाम क्या था? तो ये फरीद था। ये क्वेश्चन पहले भी रिपीट हुआ है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। तो फ्रेंड मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। मैं ऐसी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की वीडियो लेके आता रहूँगा जो आपको आने वाले एग्जाम में हेल्पफुल हो सकती है। Thank you.